नमस्कार आप सब का स्वागत हैं दो जनवरी को इंडियन क्रिकेटर रहे रमन लामबा की 57. बर्द इनिवर्सिरी है उनके साथ क्रिकेट फील्ड पर हुए दर्दनाक हाथ से को क्रिकेट हैंस शायद ही कभी भूल पाए फर्वरी 1998 में जब वो हाथ से के बाद जिन्दगी और मौत से जूज रहे थे तो उनकी वाइप एरपोर्ट जाकर उन्हें रिसीव करने वाली थी रमन की वाइप भाकिम ने एक इंटर्व्यू में उस पूरे मुमेंट के बारे में जिक्र किया था रमन लामबा की वाइप भाकिम ने 2014 में एक इंटर्व्यू में उस मुमेंट के बारे में बताया था जब उन्हें पतिक के साथ हुए हरदनाक हाथ से की ख़बर मिली थी किम के अनुसार मैं एरपोर्ट जाने की तैयारी कर रही थी रमन को प्लाइट से पिकरना था तभी बांगलादेश से मेरे पास फोन कॉल आया फोन पर ऐसी अबर मिली जिसे कोई सुनना नहीं चाहेगा रमन के साथ हुआ हाथसा बहुत भुरा सपना था गौर तलब है कि बांगलादेश में एक क्लब मैच के दोरान फील्डिंग करते हुए रमन लामबा के सिर पर जबरदस्त बॉल लग गई थी तीन दिन संगर्ष करने के बाद उन्होंने दम तोड़ दिया मौत के वक्त रमन मात्र 38 साल के थे बांगलादेश में हुए इस हाथसे के समय उनकी पतनी भारत में थी रमन की मौत के बाद उनकी आयरिश पतनी किम दो बच्चों के साथ पुर्तगाल शिफ्ट हो गई थी 1990 में रमन को आयरलेंड में किम से पहली नजर में ही प्यार हो गया था रमन और किम के दो बचे बेटा कामरान बेटी जैस्मिन हैं एक इंटर्व्यू में किम ने बताया था कि रमन को उनसे पहली नजर में प्यार हो गया था किम के अनुसार आयरलेंड में रमन मैच खेल रहे थे तब ही वीड के बीच में से हमारी नजरें तकराइं रमन तुरंत मुझसे बात करने आये मुझे पहली मीटिंग आज भी याद है वो लवैट फर्स्ट साइट था इसके बाद रमन और किम की शादी सितंबर 1990 में हुई थी 20 फरवरी 1998 को रमन बांगलादेश के धाका में क्लब क्रिकेट खेल रहे थे अबहनी और मुझम्दन क्लब के बीच मैट में रमन पावर शॉट लेग पर फील्डिंग कर रहे थे तभी बैट समयन के तेज शॉट की बॉल उनके माथे पर आकर लगी बॉल एतनी तेज थी कि रमन के सिर से बॉल टकरा कर विकेट की पर के पास चली गई लेकिन रमन वहीं गिर गए हाला कि वो जल्द ही उठ गए लेकिन फील्ड से बाहर चले गए ड्रेसिंग रूम में उनकी हालत बेगरने लगी और उन्हें तुरंत हॉस्पिटल पहुँचाया गया रमन तब तक बेहोश हो चुके थे दिल्ली से तुरंत एक डॉक्टर को ढाका बुलाया गया तीन दिन तक ट्रीट में चलने के बाद उनकी हालत में कोई सुदार नहीं हुआ और 23 फरवरी को उनका निधन हो गया था